नमस्कार, BYJU'S IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है और आज हम 5 दिसंबर के प्रमुख समाचारों पर आधारित कुछ प्रश्नों पर चर्चा करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का डेली क्विज। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन है, निम्नलिखित में से कौन सी तार कठपुतली यानी कि स्ट्रिंग पपेट कला का संबंध मूल रूप से राजस्थान राज्य से है? और यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। अगर हम स्ट्रिंग पपेट कला की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इससे जुड़े हुए जो नाच हैं उनका जिक्र मैंने आपके साथ यहाँ पर किया है और ये नाच किस राज्य से जुड़े हुए हैं इसका भी जिक्र यहाँ पर किया हुआ है। आप देख सकते हैं कठपुतली राजस्थान से जुड़ा हुआ है, उसी तरीके से कुढ़ी उड़ीसा राज्य से जुड़ा हुआ है, गोम्बियाटा कर्नाटक, बोमलट्टम तमिलनाडु, थोलू बोमलता आंध्र प्रदेश और पुतला नाच पश्चिम बंगाल से जुड़ा हुआ है। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि कठपुतली। तो ध्यान रखिएगा क्वेश्चन नंबर वन का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी। और इस कला से जुड़े हुए जिन नाच का मैंने यहाँ पर जिक्र किया है इसको आप लोग जरूर नोट कर लेंगे, एग्जाम में यहाँ से भी क्वेश्चन आ जाते हैं। इससे जुड़ा हुआ एक न्यूज आज के द हिंदू समाचार पत्र में आया है जिसका शीर्षक है cultural mapping of 80 villages kick off. इस न्यूज में बताया गया है कि सरकार के द्वारा 80 गांवों का कल्चरल मैपिंग किया जा रहा है, यानी कि वह किस तरीके से कला इतिहास से जुड़े हुए हैं, उनका योगदान आज़ादी की लड़ाई में किस तरीके का है, वहाँ की कला, वहाँ के त्योहारों के बारे में इसमें पूरी जानकारी दी जाएगी। तो यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि 80 विलेजेस में अभी इसकी शुरुआत की गई है और जो लोग इस कला को आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं, जो इससे जुड़े हुए हैं, उनके बारे में सारा इन्फॉर्मेशन यहाँ पर इकट्ठा किया जा रहा है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है ये, इसको आप लोग जरूर ध्यान से पढ़ लेंगे। आइए अब क्वेश्चन नंबर टू पर चर्चा कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, ICON मिशन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। और यहाँ पर आपको दो कथन दिए गए हैं और आपसे पूछा जा रहा है कि उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है। यहाँ पर पहला कथन है, यह यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी और इसके रूसी समकक्ष के बीच एक सहयोग है। तो यहाँ पर चर्चा हो रही है ICON मिशन की। आपको ध्यान में रखना है कि नासा के द्वारा पृथ्वी के आयनोस्फीयर की गतिशील क्षेत्रों का पता लगाने हेतु एक उपग्रह आइकन को लॉन्च किया गया था और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर पहला कथन पूरी तरीके से गलत है। आपको ध्यान में रखना है कि ICON मिशन नासा के द्वारा छोड़ा गया एक मिशन है और इसीलिए यहाँ पर जो पहला कथन है वो गलत हो जाता है। आइए देख लेते हैं दूसरे कथन को। दूसरा कथन है, इसका उद्देश्य सौर मंडल की उत्पत्ति और विकास को समझने में मदद करना है। अगर हम इस मिशन के उद्देश्यों की बात करें तो इस मिशन का उद्देश्य पृथ्वी के आयनोस्फीयर के गतिशील क्षेत्रों का पता लगाना है। इसके साथ ही अंतरिक्ष और पृथ्वी के मौसम के बीच में जो भी लिंक है उसको पता लगाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाएगा।
यह सैटेलाइट पृथ्वी के ऊपरी वातावरण का अध्ययन करेगा और इससे यह भी पता लगाया जाएगा कि कहां पर अंतरिक्ष तथा हवा का मेल होता है। तो इस तरह के उद्देश्यों के लिए इसको छोड़ा गया है और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर जो दूसरा कथन है वो भी गलत हो जाता है, यानी कि यहाँ पर दोनों के दोनों कथन गलत हैं। इसलिए क्वेश्चन नंबर टू का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, यहाँ पर कोई भी कथन सही नहीं है। इससे जुड़ा हुआ एक न्यूज आज के द हिंदू समाचार पत्र में आया है, जहां पर ICON मिशन को लेकर के चर्चा की गई है। आइए अब क्वेश्चन नंबर थ्री पर चर्चा कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है, आर्कटिक फर सील के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? और यहां पर आपको तीन कथन दिए गए हैं। यहां पर पहला कथन है, आर्कटिक फर सील आर्कटिक अभिसरण के पास दक्षिणी महासागर में व्यापक रूप से पाए जाते हैं। तो यहां पर चर्चा हो रही है आर्कटिक फर सील की और आपको यहां पर ध्यान में रखना है कि आर्कटिक फर सील आर्कटिक अभिसरण के पास दक्षिणी महासागर में व्यापक रूप से पाए जाते हैं। इनकी अधिकांश आबादी दक्षिण जॉर्जिया के पास पाई जाती है, लेकिन लेकिन ये अन्य उप आर्कटिक द्वीपों पर भी प्रजनन करते हैं। तो इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर जो पहला कथन है वह पूरी तरीके से सही है। आइए देख लेते हैं दूसरे कथन को। दूसरा कथन है, इसकी आईयूसीएन स्थिति संवेदनशील यानी कि वल्नरेबल है। अगर हम इसके आईयूसीएन स्थिति की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आईयूसीएन के द्वारा इसे लिस्ट कंसर्न की लिस्ट में डाला गया है। तो यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि इसके संरक्षण की जो स्थिति है वह लिस्ट कंसर्न यानी कि कम चिंता वाला है और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर दूसरा कथन गलत हो जाता है। आइए देख लेते हैं तीसरे कथन को। तीसरा कथन है, उनका कोई प्राकृतिक शिकारी नहीं है। यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि आर्कटिक फर सील का शिकार शार्क और किलर व्हेल के द्वारा किया जाता है, इसीलिए ये कहना कि इनका कोई नेचुरल शिकारी नहीं है तो ये कहना यहाँ पर गलत होगा और इसीलिए यहाँ पर जो तीसरा कथन है वह गलत हो जाता है। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि यहाँ पर पहला कथन ही सही है, बाकी दूसरे और तीसरे कथन गलत हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, इसको आप लोग जरूर रिवाइज कर लेंगे। और इससे जुड़ा हुआ एक न्यूज आज के द हिंदू समाचार पत्र में आया है जिसका शीर्षक है जेंडर इम्बैलेंस। और यहाँ पर कहा गया है कि अंटार्कटिक फर सील का जो पॉपुलेशन है वह धीरे-धीरे घट रहा है। हालांकि इनके पॉपुलेशन को बढ़ाने के लिए बहुत सारे काम किए गए थे। यहाँ पर कहा जा रहा है कि मीटिंग सेशन के बाद जो मादा है यानी कि जो फीमेल सील हैं वह वार्मर जोन यानी कि गर्म जोन की तरफ मूव कर जा रही हैं, जबकि जो मेल हैं वह अंटार्कटिका में ही रह रहे हैं, जिसके कारण इनका जो पॉपुलेशन है वो धीरे-धीरे घट रहा है।
तो इस न्यूज़ को भी आप लोग जरूर ध्यान से पढ़ लेंगे। आइए अब क्वेश्चन नंबर फोर पर चर्चा कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, एक असामान्य परिघटना कॉलोनी संकुचन विकार, जिसे हम इंग्लिश में कॉलोनी कॉम्प्लेक्स डिसऑर्डर-CCD के नाम से जानते हैं, निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? और यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो यहाँ पर चर्चा हो रही है कॉलोनी कॉम्प्लेक्स डिसऑर्डर की। आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है कि यह जो घटना है वह मधुमक्खियों से जुड़ी हुई है और यह तब होती है जब एक छत्ते में यानी कि मधुमक्खियों की कॉलोनी में अधिकांश श्रमिक मधुमक्खियां गायब हो जाती हैं और वे अपने पीछे कॉलोनी में एक रानी, भरपूर भोजन और कुछ अपरिपक्व मधुमक्खियों को छोड़ जाते हैं। हालांकि छत्ते में भरपूर भोजन होता है, लेकिन इन श्रमिक मधुमक्खियों के बिना वह छत्ता खुद को बचाए नहीं रख पाता और अंततः सारी की सारी मधुमक्खियां मर जाती हैं। और मधुमक्खियों के कॉलोनी के ऐसे नुकसान को कॉलोनी पतन विकार या फिर कॉलोनी कॉम्प्लेक्स डिसऑर्डर के नाम से जाना जाता है। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी कि मधुमक्खियां जहां अधिकांश श्रमिक मधुमक्खियां गायब हो जाती हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी। जो भी बातें मैंने आपको यहाँ पर बताई हैं कॉलोनी पतन विकार को लेकर के, उसको आप लोग जरूर रिवाइज कर लेंगे। और इससे जुड़ा हुआ एक न्यूज आज के द हिंदू समाचार पत्र में आया है, जिसका शीर्षक है बीज फ्रॉम एशिया। आइए अब एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे चर्चा कर लेते हैं और ये क्वेश्चन 2017 में पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर फाइव है, शैवाल आधारित जैव ईंधनों का उत्पादन संभव है, लेकिन इस उद्योग के संवर्धन में विकासशील देशों की क्या संभावित सीमाएं हैं? निम्नलिखित कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चयन कीजिए। और यहाँ पर आपको तीन कथन दिए गए हैं। यहाँ पर पहला कथन है, शैवाल आधारित जैव ईंधनों का उत्पादन महाद्वीपों पर नहीं अपितु केवल समुद्रों में संभव है। आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है कि यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि शैवाल आधारित जैव ईंधनों के उत्पादन में विकासशील देशों को किस तरह की मुश्किलें आ सकती हैं। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर जो पहला कथन है वह विकासशील देशों के मुश्किलों से नहीं जुड़ा हुआ है। आइए देख लेते हैं दूसरे कथन को। दूसरा कथन है, शैवाल आधारित जैव ईंधन उत्पादन की स्थापना और तैयार करने हेतु जब तक कि निर्माण न पूरा हो जाए उच्च स्तरीय विशेषज्ञता प्रौद्योगिकी की जरूरत होती है। तो यहाँ पर यह कथन बिल्कुल सही है। शैवाल आधारित जैव ईंधन के उत्पादन के लिए आपके पास टेक्नोलॉजी होना चाहिए और अगर हम विकासशील देशों की बात करें तो उनके पास पैसे की कमी होती है, उनके पास जो टेक्नोलॉजी होता है उसका भी कमी होता है।
जिसके कारण इस तरह के उद्योगों को लगाने में उन्हें दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। यानी कि यहाँ पर जो दूसरा कथन है वह संभावित दिक्कतों की चर्चा करता है। आइए देख लेते हैं तीसरे कथन को। तीसरा कथन है, आर्थिक रूप से व्यवहार्य उत्पादन के लिए बड़े पैमाने पर सुविधाओं की स्थापना की आवश्यकता होती है जो पारिस्थितिक और सामाजिक चिंताओं को बढ़ा सकती हैं। तो यहाँ पर यह कथन भी बिल्कुल सही है। यहाँ पर कहा जा रहा है कि यदि उत्पादन को आर्थिक रूप से व्यवहार्य बनाना है तो यहाँ पर बड़े पैमाने पर सुविधाओं की स्थापना की आवश्यकता होती है, जिसके कारण वहां पर विस्थापन की भी एक समस्या आ सकती है। वहां के जो आसपास का वातावरण है वो भी प्रदूषित हो सकता है, जिसको कि विकासशील देशों के द्वारा अच्छे तरीके से ठीक नहीं किया जा सकता। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर जो दूसरा और तीसरा कथन है वह इन उद्योगों के संवर्धन में विकासशील देशों की जो सीमाएं हैं उसको लेकर के चर्चा करता है। यानी कि क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी। यहाँ पर जो दूसरा और तीसरा कथन है वह विकासशील देशों की संभावित सीमाओं के बारे में चर्चा करता है। तो ध्यान रखिएगा क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी। आइए अब आज के तथ्य के ऊपर चर्चा कर लेते हैं और आज हम चर्चा करने वाले हैं ग्रेटर टिपरालैंड के बारे में, जो कि त्रिपुरा से जुड़ा हुआ है। इससे जुड़ा हुआ एक न्यूज आज के इंडियन एक्सप्रेस में आया है, जहां पर इस पूरे के पूरे मामले को एक्सप्लेन किया गया है। आप सभी को ध्यान में रखना है कि उत्तर पूर्वी राज्य त्रिपुरा के बहुत सारे आदिवासी समुदायों के द्वारा ग्रेटर टिपरालैंड को लेकर के मांग की जा रही है और वे चाहते हैं कि केंद्र सरकार संविधान के अनुच्छेद दो और तीन के तहत उनके पास जो पावर है उसका इस्तेमाल करते हुए उनके लिए एक अलग राज्य का निर्माण करे। तो यहाँ पर त्रिपुरा के जो आदिवासी समुदाय हैं वह अपने लिए एक अलग राज्य की मांग कर रहे हैं, जिसको लेकर के उनके द्वारा सरकार के सामने अपनी मांगे रखी गई हैं। यहाँ पर आपको यह समझना है कि आखिर ये जो मामला है उसकी उत्पत्ति कैसे हुई है। आप सभी को ध्यान में रखना है कि त्रिपुरा तेरहवीं शताब्दी के अंत से 15 अक्टूबर 1949 को भारत सरकार के साथ विलय के साधन पर हस्ताक्षर करने तक मणिक्य वंश के द्वारा शासित एक राज्य था। और यहाँ पर जो मांग है वह मुख्य रूप से राज्य में जनसंख्या में जो बदलाव आया है उससे संबंधित है। यहाँ पर बहुत सारे जो आदिवासी समुदाय हैं उनके द्वारा ये कहा जा रहा है कि अपने ही राज्य में वे अल्पसंख्यक बन के रह गए हैं। आपको ध्यान में रखना है कि 1947 और 1971 के बीच उस समय के पूर्वी पाकिस्तान और आज का जो बांग्लादेश है वहां से बहुत सारे बंगालियों का विस्थापन त्रिपुरा में हुआ है।
और जिसके कारण जो गैर आदिवासियों की जनसंख्या है त्रिपुरा में वह तेजी से बढ़ी है। आपको ये ध्यान में रखना है कि 1881 में त्रिपुरा की आबादी में 63.77% लोग जो है वह आदिवासी हुआ करते थे, जबकि अगर हम 2011 के जनगणना की बात करें तो उनकी जो जनसंख्या है वह त्रिपुरा के जनसंख्या में सिर्फ 31.80 ही रह गई है। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से जो वहां की आदिवासी जनसंख्या है उसमें कमी आया है और इसी के कारण वहां पर जो आदिवासी समुदाय है वह अपने लिए एक अलग राज्य की मांग कर रहे हैं। यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि अलग राज्य को बनाने को लेकर के केंद्र सरकार के पास क्या पावर है। आपको ध्यान में रखना है कि संविधान का जो अनुच्छेद 2 है वह नए राज्यों के लिए संसद को ये पावर देता है कि वह संसद में कानून बना करके नए राज्यों की स्थापना कर सकता है जैसा कि वह उचित समझे। इसके अलावा जो अनुच्छेद 3 है वह संसद को नए राज्यों के गठन और क्षेत्रों, सीमाओं या मौजूदा राज्यों के नामों के परिवर्तन के मामले में अधिकार देता है और इन्हीं दो अनुच्छेद का उपयोग करके संसद के द्वारा नए राज्य का गठन किया जा सकता है या फिर जो राज्य हैं उनको दो राज्यों में विभाजित भी किया जा सकता है। आपको यहाँ पर यह भी ध्यान में रखना है कि त्रिपुरा के आदिवासियों की शिकायतों को दूर करने के लिए त्रिपुरा जनजातीय क्षेत्र स्वायत्त जिला परिषद का गठन 1985 में संविधान के छठी अनुसूची के अनुसार किया गया था, ताकि वहां के जो आदिवासी हैं वे अपने अधिकारों और सांस्कृतिक विरासत को सुरक्षित रख सकें। आप सभी को पता होगा कि इस तरह के जो जिला परिषद होते हैं उनके पास विधायी और कार्यकारी शक्तियां होती हैं अपने क्षेत्र को लेकर के। और अगर हम त्रिपुरा की बात करें तो यहाँ पर जो जिला परिषद है वह राज्य के भौगोलिक क्षेत्र का लगभग दो तिहाई हिस्से को कवर करता है। इस परिषद में 30 सदस्य होते हैं, जिनमें से 28 निर्वाचित होते हैं, जबकि 2 राज्यपाल के द्वारा मनोनीत होते हैं। इसी के साथ ही त्रिपुरा की विधानसभा में जहां पर 60 सीटें हैं, वहां पर इन 60 सीटों में से जो 20 सीटें हैं वह अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित की गई हैं। तो यहाँ पर सरकार के द्वारा त्रिपुरा के जो जनजातीय लोग हैं उनकी शिकायतों को दूर करने का भी प्रयास किया गया था, लेकिन यहाँ पर अभी इन जनजातीय समूहों के द्वारा अलग राज्य का मांग उठाया जा रहा है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इसके बारे में जो भी इंपॉर्टेंट जानकारियां हैं यहाँ पर उसको आप लोग नोट कर लेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दा है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। आशा करता हूं कि आपको आज का डेली क्विज पसंद आया होगा। सारे क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक से जुड़े हुए हैं, इसलिए आप इन सभी को रिवाइज कर लेंगे, सारे टॉपिक्स को रिवाइज कर लेंगे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप जरूर इसे लाइक करें, शेयर करें और दूसरों को भी सब्सक्राइब करने के लिए प्रेरित करें। तो मिलते हैं डेली क्विज के अगले अंक में, तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।